मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं टेकनिकल दीपक यूटुब चैनल जैसे कि आप सभी को पता है सभी मोबाइल ओपरेटर कंपनियों ने अपने रिचाइज प्लैन को 40% इंक्रीज कर दिया गया है तो यहां पर वाड़ापॉन और एटल की तरफ से ओपीसियल तीन आपको किन किन रिचाइज पर कितना कितना अब पे होगा 6 दिसंबर से तो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ तो चलते हैं सबसे पहले जियो के ट्विटर हैंडल पर और वहां पर देखते हैं कि जियो ने क्या ओपीसियल अलाउंसमेंट किया है तो आप देख सकते हो उसके बाद आप से 6 पैसे पर मिनिट चार्ज किया जाएंगे और 250 रुपे का पैक है जिसमें आपको 2 जिबी पर डे मिलेगा और सेम 1000 मिनिट आपको अधर नेटर्क पर कॉल करने के लिए और सेम वैलेडिटी 28 दिनों को लिए है लेकिन इसमें जो की पहले रिचार्ज था और सेम स्पेसिफिकेशन के साथ में 1000 मिनिट अधर नेटर्क पर है नेस्ट यहां पर दो महिने के प्लैन आ रहे हैं जिसमें 3099 का रिचार्ज आपको अब से मिलेगा 1.5 जिबी पर डे और 56 दिनों के लिए यानि कि 2 महिनों के लिए और सेम 445 रुपे का अगर करवाते हैं 2 जिबी पर डे और 2000 मिनिट अधर नेटर्क पर और 56 दिनों के लिए और तीन महिने का रिचार्ज जो कि मोस्टली लोग करवाते हैं जिसमें 1.5 जिबी पर डे मिलेगा लेकिन 5555 रुपे आपको पे करना होंगे जो कि पहले सिर्फ 399 रुपे या 446 रुपे का रिचार्ज कर वाना होगा और 3000 मिनिट हमको अधर नेटर्क पर कॉल करने के लिए दिया जाएगा 84 दिनों के लिए और 599 का अगर रिचार्ज करवाते हो तो 2 जिबी पर डे 3000 मिनिट अधर नेटर्क पर 84 दिनों के लिए आपको मिलेगा और अगर कोई 12 महिने का रिचार्ज करवाता है अगर बहुत सारे लोग हैं जो कि सिर्फ इंटरनेट यूज नहीं करना चाते हैं वो सिर्फ कॉलिंग के लिए अपना नंबर यूज करना चाते हैं तो उनके लिए भी यहां पर रिचार्ज प्लैन ला दिया गया अपर टेवल प्लैन नाम से 129 रुपे का अगर आप रिचार्ज करवाते हो तो 2GB डेटा मिलेगा आपको only 4 और 1000 मिनेट मिलेगा 28 दिनों के लिए अधर नेटर्वक के लिए और 329 रुपे का अगर रिचार्ज करवाते हैं तो 6GB का डेटा मिलेगा 84 दिनों के लिए और 3000 मिनेट मिलेगा अधर नेटर्वक फ्री और सेम है 1299 का करवाते हो तो 365 दिनों के लिए एक साल के लिए और 12,000 मिनिट मिलेगा चौइस जीपी का डेटा मिलेगा यह टोटल नोटफिकेशन है जो की 6 दिसंबर से एपलाई हो जाएगा तो अगर आपके पास जीओ की सीम है और आप चाते हैं कि इन 100 रुपे जो एस्टा लग रहे है उससे बचने के लिए तो आप अभी रिचाज करवा सकते हो 6 दिसंबर से पहले अगर रिचाज करवाते हो तो आपको सेम अभी के प्लैन मिलेंगे ठैंक्स पर वोचिंग